हलो दोस्तों स्वागते सभी का Easy Crack Exam में दोस्तों आज का हमारा जो टॉपिक है वो है गुलावी करांती, पिंक टाइड, क्या है, क्यू चर्चा में है, जब से आपको ब्राजील का चुनाव, लुला डी, डिसलवा जी जीते हैं चर्चा में क्यू है, अमेरिका करें किया इस संवंद है, भारत में क्या से इस भी चीजों पर बात करेंगे, यह चुकिक आपको छर्चा में हो सकता है कि यहां से आपको प्रस्नि पूछ दे कि गुलावी करांती का संभन किस से है, पिंक टाइड क्या है, यह एकनोमिक्स नही हैं उनकी सरकार जहां पर बनती यांब अवर्चो च्थापीत होता है उसे को कहते हैं गुलावी करांती ठीक है तो पिंक किटाइट जिसको कहते हैं लातिन अमेरिका जिसके बात करें अगर हम लोग यह बात करें डक्षिन अमेरिका के इस स्थान को यह सभी छेत रहना यहां पर वामपंति सरकारे काफी बन चुकी है। इसलिए को आपको वामपंति महादीप भी अगर संब्वोध्य करें तो गलत नहीं होगा। तो सुरू सहीं अमेरिका वीरोधी रहता है। इसलिए वैस्त्विक इस्तर पर कई सारे आपको यहां पर रन पर काफी इसका प्रभाव देखा जा सकता है क्या है पिंक टाइट क्यों भार ले रहा है आई इसको समझते हैं तो इसकी सबसे पहरी लहर पिंक टाइट के मतलब यह सिंपल समझे कि वाम पंति सरकार का बनना और यह इस समय हुआ जब आपको ब्राजील में आपको लूला जी जीत गया है और उसी के बास यह बहुत ही जादा चर्चम है आकि लूला जी जो जीते हैं आकि इसके पीछे क्या कारण है क्या कारण बना इसका प्रमुक चीजों पर भी अभी हम लोग बात करेंगे ब्राजील की चीजों को देखेंगे तो सबसे पहले जब इस प्रकार की जो हेड थे वामपंदी थे और 2010 के बाद लाइटीन अमेरिका के देशों में सत्ता वामपंदी देलों के हाथ से में फिर देदेरे खिसकती गई जो कि 2020 में फिर से वापस आ रही है इसलिए इसको कहते हैं आपको ध्यान रखेगा इसलिए इसको आपको कहते हैं पिंक टाइ कोरोना के बाद आपको क्या होता है कि वहां पर जो भी पुझी पती आपके जो पुझी पती सपोर्ट करते थे जो प्रसाहन देना परन्तु कोरोना ने तहस्नत कर दिया पूरे विश्व को कर दिया जिसके कान से इंफलेशन की स्थिति इन सभी देशों में काफी बढ़ ग या कई से रहे तो वहाँ पर उनका भी रोध हुआ तो जो सबसे बड़ा कारण आकर बनता है वो होता है आपको inflation and corona इसके बाद लोगों की स्थिति जो आर्थिक स्थिति बिगड़ती है फिर लोग चाहने लगए कि भाई फिर से हमारी सरका Rs 2000 वाली आ जाये यानि महाम मतन् zij लेट इस जो है आपको अहाँ पर आ जाया इस पूरे विष्व की स्थिती अगर हम लोग देखें कि लोग भात करेंगे कि आखिर कहा कहां आपको इनकी की सरकार है तो देखिए यहां पर कहा कहां लेट की सरकार है तो देखें कई यह अर्जेंटीना वोलिविया ब्राजील चिली कोलंबिया होंडूरास मैक्सिको निकारा गुगा पनामा पेरू यानि यह जितने भी आप लोग देख रहें यह हर जगह आपको परागवे और आगवे छोड़ दीजिए तो लगबग आपको हर जगह आपको वामपंथियों क सरकार है डारेक्ट ये इंडरेक्र गॉप से अब समझेगा कि इसके कितने मायने हैं ब्रह बद्रालेंगा भानоворा दूबहा काफी डीदी के अने के बाद और हालन कि वो संगर्स वहाँ भी कर रहे हैं एक समय था कि जब आपको leftist या पी वाम पंतियों का वर्चो तो इस थापीता हर जगा लेकिन अब धीरे-धीरे कम होने लगा लेकिन फिर से इनका उभार होना जिसको पिंग टैड या फिर गुलावी करांती 2.0 की संग्या दे रहे हैं काफ capitalist को support करते हैं उनकी रणनीती में असर होगा चुकि आपको जो South America है एक बड़ा देश है चोटा तो देश है नहीं है कंफॉर्म है कि अमेरिका के राज आपको नीती पड़ेगा आखिर क्या कारण रहा कि फिर से ब्राजील में यह चीजों को देखने को पड़ा तो आपको जो इनके पुर्वराश्ट पती हैं आपको बोल सोनार जी उन्होंने आपको क्या किया कि इन्होंने प्राविटाइजेशन को थ्वासा बढ़ावा देने की कोशिस की नीजी करंज को कहते हैं ओपेन मार्केट की आपको यह चीजों की स्थापना की इफेन आपको पर्यावरन स्रंक्षन जो की आज का विश्व का सबसे गंभीर मुद्ध है उसको भी दर किनार करते हुए उन आपको लाइटिन अमेरिकन देशों में और इसके जो रनीती है भारत के संदर में अभी केरला जो है अपना वर्चस तो स्थापित कियो है लेफ्टिस्ट में बंगाल में अभी संगर सरत है लेकिन विश्व सतर पर यह दिम लोग बात करें तो लगभग दक्षिन अमेरिका आपको यहां पर कम्प्लीट रूप से आपको लेफ्टिस्ट के अंद्रगत आ चुका है तो यह विश्व लाजनीदी बहुत असर पड़ेगा एक आपको इंपॉर्टेंट डेट है यह जितने भी सुरुवात ही आपको देख रहा है यह सभी लीडर जो है दो हजार के दरस हैं प्रहाई सुरु में नहीं हो पाई थी उसके बाद यह काम करने लगे मैं आपको मेटल के फेक्टरी में काम की है उसके आंदोलन में यह थोड़ा सा चेहरा बने उसके बाद आपको वरकर्स पार्टी को बुनियाद रखी फिर जाकर आपको लेट की राजनीती में इनको वो मैंने आपको बता दिये कि अमेरिका को असर पड़ेगा यह क्या क्या है ठीक है तो मिलते हैं हम लोग नेस्ट अपडेट में थाइंक यू